स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel civil on spot में। तो आज हम लोग देखने वाले हैं जो न्यू notification आई है, जिसमें हमें न्यू पोस्टर्स देखने को मिल रही हैं Civil Engineering डिपार्टमेंट में। तो आज हम लोग प्रॉपर डिस्कस करेंगे इस notification को। इससे पहले जो notification आई थी उसमें आपने देखा था कि जो नोटिफिके एडवर्टाइजमेंट नंबर 4567 के थे 2020 की थी। तो उसमें क्या था कि जो एग्ज़ाम्स होने वाले थे अभी सितंबर से लेकर अक्टूबर के बीच में एग्ज़ाम होने वाले थे, तो उनको पोस्टपोन कर दिया गया था, जो ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर से लेके फर्स्ट अक्टूबर तक होने वाले थे। तो वो सारे के सारे एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिए थे, जिसमें जल शक्ति के एग्ज़ाम भी थे Civil Engineering को लेके। तो अब एक न्यू notification देखने को मिल रही है जो अभी रिलीज़ हुई है, ट्वेंटी सेकेंड को रिलीज़ हुई है। तो उसमें अभी दिखाया जा रहा है कि Civil Engineering की पोस्टेज और बढ़ा दी गई हैं। तो जल शक्ति recruitment कर रही है Civil Engineering की। काफ़ी खुशखबरी वाली बात है कि और पोस्टेज जो हमारे जे की पोस्टेज हैं उसके लिए जो जिन बच्चों ने पहले अप्लाई नहीं किया था वो अब अप्लाई कर सकते हैं। तो देखते हैं पूरी notification में क्या क्या आया हुआ है, कितनी पोस्टेज हैं, सिलेबस कब रिलीज़ किया जाएगा इसका। तो प्रॉपर notification को हम लोग देखने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो notification है, नोटिफ एडवर्टाइजमेंट नंबर फाइव ऑफ 2021 जो है, तो ये कब आई, ट्वेंटी सेकेंड को जो रिलीज़ करी गई है। तो इसमें अब हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं जल शक्ति डिपार्टमेंट जो है वो कितनी पोस्टेज के लिए recruitment कर रहा है, वन सिक्सटी थ्री पोस्टेज के लिए। तो वन सिक्सटी थ्री पोस्टेज हैं Civil Engineering के लिए। तो देखते हैं अभी ये कौन कौन से डिपार्टमेंट में है, ठीक है। अभी तो आपको ये पता चल गया कि जल शक्ति डिपार्टमेंट में है, UT based posts and district based हैं। तो प्रॉपर हम लोग हर एक चीज़ आपको बताएंगे। तो ये पोस्टेज हैं। तो सबसे पहले बात तो इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है, जो आप कब से इसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इसको आप नाइन्थ मतलब अक्टूबर के नाइन्थ से कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट मंथ की नाइन, नाइन से आप इसको, इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। और ये उसकी लास्ट डेट रहेगी। लास्ट डेट कब है इसकी, इलेवेंथ को है, ठीक है। नवंबर में, नवंबर की नाइन तारीख तक आप इसकी ऑनलाइन जो है फॉर्म फिल कर सकते हो। तो I personally advice कि आप इसे पहले ही कर लीजिए, क्योंकि लास्ट डेज में आपको पता है कि सिस्टम वगैरह जो होते हैं कई बार रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं, तो आपका रह सकता है, इसलिए आप पहले ही इसको, बीच में ही इसको फिल कर दीजिए। तो नेक्स्ट देखते हैं, अभी आपको ये देख लिया। तो अगर हम लोग बात करें तो टोटल पोस्टेज कितनी है जो Civil Engineering के लिए वन सिक्सटी थ्री पोस्टेज हैं और जल शक्ति डिपार्टमेंट में रहेंगी ये पोस्टेज। नेक्स्ट देखते हैं, इसका प्रॉपर आपको जानकारी दी जाएगी हर एक चीज़। तो ये तो सब चीज़ें आपको पता ही हैं, क्योंकि इससे पहले भी आपने अप्लाई करा होगा। अगर किसी फर्स्ट टाइम कर रहा है तो उनको पता होना चाहिए कि जो भी अप्लाई कर रहा है उसके पास डोमिसाइल होना चाहिए। अगर आपके पास डोमिसाइल नहीं है तो आप डोमिसाइल बनवा लीजिए, क्योंकि notification जिस दिन आप फॉर्म भर रहे हो notification के अंदर, ठीक है, तो उससे पहले पहले, उस दिन से पहले पहले आपके पास डोमिसाइल होना चाहिए जे एंड के का, कि आप जहाँ पे रहते हो, जैसे सिटीजनशिप का होता है तो वैसे ही डोमिसाइल रहता है, तो वो आपके पास होना चाहिए कि आप यहाँ के रेजिडेंट हो, तो वो आपको चाहिए। तो एज लिमिट की बात करें आप, तो अगर ओपन मेरिट की बात करें तो एज लिमिट कितनी है, फोर्टी है। जो भी अप्लाई कर रहा है पर्सन, उसका जो वर्थ है वो नाइनटीन एटी वन से पहले का नहीं होना चाहिए और टू थाउजेंड थ्री के बाद का नहीं होना चाहिए, इसके बीच में होना चाहिए। तो डेट आप देख सकते हो। अगर एस सी एस टी से बिलोंग करता है तो उसके लिए ये रहेगा, जनरली सेम ही रहती है ये डेट्स।
तो आप देख सकते हो हर एक के लिए यहाँ पे मेंशन है, आरबीआई के लिए, एएलसी के लिए बॉर्डर के पास रहते हैं, ईडब्ल्यूएस जो अभी बना था एक दो साल पहले, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का जो रहता है। तो उसके बाद में पीएसपी जो है, सोशल कास्टेस के लिए, जो पर्सनली चैलेंज पर्सन है उनके लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए, तो ये प्रॉपर उनके लिए लिखा हुआ है जो एज है कितनी कितनी एज रहनी चाहिए उनके लिए। अब क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ये तो आपको नीचे मिल जाएगा, जैसे हम पोस्ट देखेंगे तो उसके साथ में क्वालिफिकेशन ऑलरेडी लिखा रहता है कि कितनी कितनी क्या कौन सी क्वालिफिकेशन चाहिए, डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं या डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो वो प्रॉपर जानकारी आपको अभी दी जाएगी। अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको पता है बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहते करवाने पड़ते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है, इसमें हम लोग ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं आपका। नेक्स्ट देखते हैं, तो इसकी जो फॉर्म की फ़ी रहने वाली है वो कितनी रहने वाली है, थ्री फिफ्टी रहने वाली है। जनरली अगर आप देखते हो तो हर एक एग्ज़ाम जो रहता है jkssb का उसकी फ़ी जो रहती है थ्री फिफ्टी रहती है। तो फ़ी आपको ऑलरेडी पता है, आप नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से किसी भी तरीके से आप पे कर सकते हो फ़ी को। तो इसमें अगर आप एक बार फ़ी पे कर देते हो तो रिफ़ंड नहीं रहता है। अगर आप फॉर्म भरने हो तो आप बाद में बोलो कि एग्ज़ाम नहीं देना है तो जनरली आपको रिफ़ंड नहीं दिया जाता है। और कई बार क्या होता है, आप पेमेंट करते हो, ऑनलाइन पेमेंट करते हो तो आपकी पेमेंट जो होती है वो वहाँ पे हो जाती है, लेकिन आपका फॉर्म फिल नहीं होता। तो इन केस अगर ऐसा होता है तो आप इस साइट पे जा सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी साइट मेंशन करी हुई है। तो इस एडवर्टाइजमेंट को मैं नीचे डाल दूँगा, तो आप इस एडवर्टाइजमेंट को यहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद आप इस साइट पर जाके इससे आप प्रॉपर यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, अपना ग्रीवियंस अप्लाई कर सकते हो कि हमारी फ़ी कट हो गई है, तो उसके लिए आपको प्रॉपर वो जीमेल वगैरह प्रोवाइड करेंगे अपनी, तो उसके थ्रू आप वापस कर सकते हैं। उसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो ये आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे क्लिक करने का कि आप कहाँ पे चाहते हो, जम्मू में चाहते हो, कश्मीर में चाहते हो, तो उसका प्रॉपर आपको मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इसकी नेगेटिव मार्किंग की, तो नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, मीन्स अगर आप इसकी जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग रहेगी हर एक रॉन्ग आंसर पे। अगर आप कोई रॉन्ग आंसर क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हो, क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हो वो रॉन्ग हो जाता है, तो उसमें आपके जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स चले जाएंगे। इसलिए आपको वही क्वेश्चन अटैम्प्ट करने चाहिए। मैं आपको पर्सनली एडवाइस करूँ तो जो आपको आते हैं इसमें। तो पेपर आपका जो एग्जाम रहने वाला है वो रहने वाला ऑब्जेक्टिव टाइप रहने वाला है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इसमें। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेबस की बात करें इसका, तो सिलेबस बहुत जल्द इसका आपको नोटिफाइड कर दिया जाएगा। जैसे इसका सिलेबस आएगा तो हम एक सेपरेट वीडियो उसके ऊपर भी लेके आएंगे। और Civil Engineering के रिलेटेड जो चीज़ें हैं, जो आपके टॉपिक्स इसमें रहने वाले हैं, कोई भी चीज़ रहने वाली है, इनके कोई अपडेट आती है तो उसके ऊपर भी हम आपके लिए वीडियो लेके आएंगे यहाँ पे। और इसके अंदर जो अभी आप देखने वाले हो Civil Engineering को लेके जो इसका सिलेबस आने वाला है या उसके अंदर जो आपके टॉपिक्स रहेंगे, ठीक है, Civil Engineering के जो रहते हैं टेन टू इलेवन जो इसके बुक्स रहती हैं जिसका जिसमें से एग्जाम्स आपका सेट किया जाता है, तो उसको हम लोग प्रॉपर कवर करेंगे इसी चैनल पे। आपको आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे ऑनलाइन क्विजेज आपके लिए अरेंज किए जाएंगे, क्वेश्चन से अरेंज किए जाएंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन से अरेंज किए जाएंगे और प्रॉपर लेक्चर भी लिए जाएंगे इसके रिलेटेड। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell Icon को प्रेस कर दीजिए ताकि जब जैसे ही हमारी वीडियो आना शुरू हो जाए इसके रिलेटेड तो आपको notification मिलती रहे।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अब हम लोग चलते हैं सीधा। ये कुछ इसमें रहता है कि आपको क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। आप जब एग्जामिनेशन सेंटर में जाते हो तो आपके पास कुछ ना कुछ आईडी प्रूफ होना चाहिए, तो इनमें से कोई भी चीज़ आप लेके जा सकते हो, जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड रहता है आपका, driving licence, PAN card, passport. तो ये रहता है आपकी बेसिकली पहचान के लिए कि आपने जो वहाँ पे डाला हुआ आपका फ़ोटो लगा होगा, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर या फॉर्म फिल करोगे तो उसके रिलेटेड आपकी पहचान के लिए कि वही पर्सन एग्ज़ाम देने आया है, तो उसके लिए रहता है। ये ऑलरेडी चीज़ें आपको पता ही हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का तो आपको पता है, बाद में डॉक्यूमेंट वेरीफाइड किए जाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं मेन पोस्टर्स के ऊपर चलते हैं। काफ़ी लंबी notification रहती है, आपको पता है पूरा कि इसमें आपको प्रॉपर प्रोसीजर बताया जाता है कि कैसे करना है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हो, अगर किसी को नहीं पता है तो कैसे करना है, तो यही रहा, ये इनका जो साइट का लिंक है S S B J K dot O R G dot in पर आप जा सकते हो। यहाँ से आपको कैसे कैसे कौन कौन से स्टेप फॉलो करने हैं एग्जाम फिल करने के लिए, आप सिंपली फिल कर सकते हो। आपको किसी भी मतलब साइबर कैफ़े वगैरह में जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप वहाँ पे जाते हो तो two hundred rupees, two hundred fifty rupees वो आपसे ऐसे ही ले लेते हैं फॉर्म फिल करने का। सिंपल सी डिटेल्स होती हैं, तो आप पर्सनली खुद से आप इसको फिल कर सकते हो। इसमें कुछ ज़्यादा चीज़ें होती नहीं है कि जो आपको पता नहीं चलेंगी, तो आप इसको पर्सनली फिल कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग मेन जो इसकी notification है, कौन कौन सी चीज़ें हैं इसमें, उसके ऊपर आते हैं। तो आप देख सकते हो सबसे फर्स्ट नंबर पे ही जूनियर यहाँ पे जूनियर इंजीनियर सिविल का है, जेई जिसको आप हम लोग बोलते हैं जनरली सिविल में। तो अगर हम लोग बात करें तो पोस्ट कौन सी है, पूरे यूटी में रहने वाली है। तो इसकी अगर हम लोग फिल करें तो यूटी मतलब जम्मू कश्मीर में जितने भी हैं, लद्दाख को छोड़ के यूटी, अभी अब हम लोग बात करें तो ये सिर्फ J N K U T का है, ठीक है। तो जम्मू एंड कश्मीर यूटी जो है, कश्मीर को अलग, लद्दाख को आप छोड़ दीजिए, तो उसके बेस पे रहेगा। कोई भी इसमें अप्लाई कर सकता है, हर एक व्यक्ति अप्लाई कर सकता है। डिपार्टमेंट आपका रहने वाला जल शक्ति डिपार्टमेंट जो है हमारा। और अगर हम लोग पे स्केल की बात करें तो बहुत अच्छी पे मिलेगी आपको। आप देख सकते हैं thirty five thousand four hundred से लेकर one lakh twelve thousand four hundred तक का इसका पे स्केल जो रहता है। और इसकी अगर जनरल की पोस्टें बात करें तो एटी वन पोस्ट हैं, अच्छी पोस्टेज दी गई हैं इस बार। एस सी में थर्टीन है, एस टी में इसमें सेवनटीन पोस्टेज हैं, ओ एस सी में सेवन है, ए एल सी की भी इस बार सेवन पोस्टेज हैं। जनरली आप नहीं तो देखते हो एक दो पोस्टेज होती है। आर बी ए वाले बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा है, सिक्सटीन पोस्टेज इस बार लेके आए हैं। और जिनके पास पी एस पी है उनकी भी सिक्स पोस्टेज हैं, और ई डब्ल्यू एक्स की, ई डब्ल्यू एस की भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उसकी भी सिक्सटीन पोस्टेज हैं। तो टोटल वन सिक्सटी थ्री पोस्टेज हैं इसमें अगर आप हम लोग देखते हैं तो। इसमें three years diploma in civil engineering, अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है कितना थ्री ईयर का, तो वो आप भर सक, वो बच्चे भी हुए हैं वो इसमें फॉर्म भर सकते हैं। कुछ बच्चे होते हैं जो टेन, टेन के बाद में उन्होंने डिप्लोमा किया होता है आई टी आई का, लेकिन वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, उनके लिए हम लोग उनके लिए अलग से आता है। तो अभी इसकी अगर बात करें इसमें प्रॉपरली कौन अप्लाई कर सकता है, जिन्होंने डिप्लोमा करा है थ्री इयर्स का, जो ट्वेल्थ के बाद होता है, ठीक है। आपने देखा होगा ट्वेल्थ के बाद थ्री इयर्स का डिप्लोमा रहता है। उसके बाद में वो बच्चे जो होते हैं अगर वो बीटेक करना चाहते हैं या बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, एक ही चीज़ रहता है वो, तो उनकी सीधी एडमिशन जो होती है वो होती है थर्ड सेमेस्टर में होती है। तो वो, वो वाले बच्चे जो हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए ये चीज़ है। और बाकी अगर किसी ने डिग्री करी हुई है तो उन बच्चों के लिए भी है जिन्होंने प्रॉपर डिग्री करी होती है, बीटेक करी है या बीई करी है, तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सब उनके लिए है।
अगर नेक्स्ट बात करें हम लोग तो नेक्स्ट आप देख सकते हो क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या है इसमें। A M I section A N B A N B India वो भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ना, यहाँ पे रिकोगनाइज यूनिवर्सिटीज़ रहती हैं, इंडियन यूनिवर्सिटीज़ जो रहती हैं डिग्री इन Civil Engineering. तो किसी भी स्टेट से आपने करा हुआ है तो इसमें कोई मैटर नहीं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन की बात करें तो selection for the post shall be made on the basis of merit obtained in the written examination only. तो इसमें सबसे बड़ी बात है आपके लिए कोई इंटरव्यू वगैरह नहीं है, जो भी आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया रहने वाला है, जो मेरिट का एग्ज़ाम बनेगा, ठीक है, जिस बेस पे मेरिट बनने वाला है, जो आपका एग्ज़ाम का मेरिट बनेगा उसी के बेस पे आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। एक ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा आपको, जो एग्ज़ाम होता है आपका ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस एग्ज़ाम होता है, तो उसके बेस पे ही आपकी यहाँ पे जो सिलेक्शन कर ली जाएगी। तो इस एडवर्टाइजमेंट में और भी बहुत सारी पोस्टेज हैं। अगर हॉर्टिकल्चर वाले बच्चे हैं तो वो भी यहाँ पे टेक्नीशियन ग्रेड फोर्थ के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप देख सकते हो। तो ये तो आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज भी मिल जाएगा, क्योंकि बाकी ये तो जो Civil Engineering के पोस्टर्स हैं ये तो यूटी वाइज निकाली गई हैं, बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज भी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो रियासी, डोडा, किश्तवाड़, रामबन, रजौरी, पुंछ में आप ये सारे देख सकते हो। यहाँ पे टेक्नीशियन ज़्यादा हॉर्टिकल्चर में ही है। तो हॉर्टिकल्चर में आप ये वाली अगर आप यहाँ पे अगर आप सिविल इंजीनियर नहीं हो, इसकी अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर इनका भी पोस्टर्स का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया वो तो वही एग्जामिनेशन होगा ऑनलाइन का, इसमें भी आपका कोई इंटरव्यू वगैरह नहीं रहेगा। और यहाँ पे जो है टेन प्लस टू का मांगा हुआ है, with one year basic horticulture training pass होना चाहिए, टेन प्लस टू होना चाहिए और आपके पास बेसिक ट्रेनिंग होनी चाहिए हॉर्टिकल्चर की कम से कम एक साल की। तो वही चीज़ें हैं यहाँ पे। उसके बाद में जूनियर स्टेनोग्राफर की बात करें तो इसका पे स्केल इसका आप देख सकते हो थर्टी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेकर one lakh twelve thousand eight hundred रहेगा। और इसका कौन सा डिपार्टमेंट है हमारा आप देख सकते हो agriculture production and farmers welfare का डिपार्टमेंट रहेगा। और ये डिपार्टमेंट आप देख सकते हो यहाँ पे ये इसकी पोस्टर्स के ऊपर है, डिपार्टमेंट इसका कौन सा है, सेरिकल्चर का डिपार्टमेंट रहेगा, सॉरी। तो ये agriculture production and farmer welfare में आ जाएगा। तो इसकी पोस्टर्स की अगर बात करें तो एक ही पोस्ट है, वैसे वो भी जनरल की पोस्ट है। तो इसमें ग्रेजुएट हो किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट, लेकिन आपकी इसमें बात करें तो मिनिमम स्पीड जो है सिक्सटी फाइव वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए, ठीक है, short hand and thirty five words per minutes in typing. तो ये चीज़ें आपको होनी चाहिए, आपके पास स्किल्स होनी चाहिए, उसी के बेस पे आपकी सिलेक्शन होगी। तो मेन अगर हम लोग बात करें हमारा था Civil Engineering का जो मैंने आपको बताना था तो वो यहाँ पे आ चुका, आप देख सकते हो Civil Engineering के सबसे टॉप पे ही आपको दिया रहा है। तो Civil Engineering के बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी ये आपके लिए खुशखबरी है। तो आपके लिए काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका है आपको इसको क्लियर करने के लिए। अगर आप इसको क्लियर कर जाते हो तो बहुत अच्छी जॉब है आपके लिए इसमें। तो ये काफ़ी अच्छी मतलब कि पोस्टेज इस बार निकाली गई हैं। तो अब देखना चाहिए कि इसका सिलेबस कब तक जारी किया जाता है और इसका एग्ज़ाम जल शक्ति कब तक कंडक्ट करवाती है। एक चीज़ और भी देखने को रहेगी, क्योंकि इससे पहले जो जल शक्ति ने अपने एग्ज़ाम पोस्टपोन करे हुए हैं तो वो वाले एग्ज़ाम कब कंडक्ट करवाती है, उसी के साथ में ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं या अलग से कंडक्ट करवाए जाते हैं। तो जो न्यू अपडेट आएगा तो बहुत जल्द हम इसी चैनल पे लेके आएंगे आपके लिए अपडेट, जो भी इसका जल शक्ति के थ्रू से दिया जाएगा, jkssb जो भी इसका अपडेट लेके आएगा तो आपको इसी चैनल पे मिलेगा।
बाकी जो आपको मैंने बता दिया कि इसके रिलेटेड जो हम लोग क्वेश्चंस वगैरह प्रॉपर इसकी प्रैक्टिसेस करवाएंगे आपको, इसी चैनल पे आपको videos देखने को मिलेंगी। और इसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस वगैरह आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, क्विजेस वगैरह और आपको प्रॉपर लेक्चर भी लिए जाएंगे, प्रॉपर आप इसी चैनल से देख सकते हैं। तो आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।